हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं एस एन शुक्ला आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का ये important video ba third year के स्टूडेंट्स के लिए होने वाला है। जी हाँ, ba3rdyear के जो भी हमारे स्टूडेंट्स हैं वो इस वीडियो से बहुत ही लाभ उठा सकते हैं। इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो लॉन्ग आंसर और शॉर्ट आंसर आपकी परीक्षाओं में अक्सर पूछे जाते हैं, तो वो उन्हीं से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या वही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में इंक्लूड किए गए हैं। आप इस वीडियो को देखिए और अंत तक जरूर देखिए दोस्तों। बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकते हैं, तो उन प्रश्नों को इसमें इंक्लूड किया गया है, उन प्रश्नों को इसमें समाहित किया गया है। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें और बहुत सारी जानकारी इसमें आपको बताई जाएगी, आपको उपलब्ध कराई जाएगी। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। और जो भी हमारे विद्यार्थी या जो भी हमारे प्यारे दोस्त चैनल पर अभी नए हैं वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करते रहिए। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो ba3rdyear के स्टूडेंट्स के लिए अनिवार्य और इम्पॉर्टेंट है। और ये फर्स्ट पेपर का दोस्तों ये वीडियो है, आपके ba3rdyear के जो स्टूडेंट्स हैं उनके फर्स्ट पेपर के बारे में इसमें चर्चा की गई। फर्स्ट पेपर का नाम दोस्तों आपका है लिटरेरी फार्म एंड मूवमेंट्स। जी हाँ, लिटरेरी फार्म्स एंड मूवमेंट्स अर्थात साहित्यिक रूप और आंदोलन। तो इसी के बारे में ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अक्सर परीक्षा में आया करता है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिखा हुआ है write a note on Victorian compromise. जी हाँ, विक्टोरियन समझौते पर आपको एक लेख लिखना है, एक नोट लिखना है। ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपकी परीक्षा के दृष्टि से होगा। इसको आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा, चूँकि ये क्वेश्चन आपके शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर और वेरी शॉर्ट आंसर में भी ये पूछा जा सकता है। तो जिस तरह के आपके टाइप में जिस सेक्शन में क्वेश्चन रहेगा उसमें आप उसी तरह का उत्तर देंगे। यानी अगर वेरी शॉर्ट आंसर है, आप जानते हैं पेपर आपका थ्री सेक्शन में डिवाइडेड है। सेक्शन ए में आपका वेरी शॉर्ट आंसर यानी फिफ्टी वर्ड्स आपको लिखने होते हैं एक आंसर के लिए। दूसरा सेक्शन जो सेक्शन बी होता है उसमें शॉर्ट आंसर समाहित होते हैं, अर्थात आपको टू हंड्रेड वर्ड्स में आपके आंसर्स को लिखना होगा। और जो सेक्शन सी होता है उसमें लॉन्ग आंसर होते हैं, यानी आपको फाइव हंड्रेड वर्ड्स एक प्रश्न के लिए इस्तेमाल करना, एक उत्तर के लिए इस्तेमाल करना रहता है। तो दोस्तों जिस तरह के क्वेश्चन रहेंगे उसी तरह के आंसर आप लिखेंगे। तो आइए आंसर में देखते हैं कि द विक्टो, यहाँ पर देखिए कि the Victorian age was an era of turbulent social changes. जी हाँ, विक्टोरियन एज क्या है, एक युग है टर्बुलेंट सोशल चेंजेज, यानी अशांत सामाजिक परिवर्तन जो थे, अशांत सामाजिक परिवर्तन का युग है। Man was caught between two worlds, यानी व्यक्ति जो है वो दो तरह यानी दो संसार में फंसा हुआ था। The one dead and the other not yet born. जी हाँ, एक जो बीत चुका था अर्थात मर चुका था और दूसरा भी जिसका जन्म नहीं हुआ था। The new domestic scientific and industrial forces tended Towards the breaking down of the existing order. जी हाँ, the new dramatic democratic sorry the new democratic अर्थात नए प्रजातांत्रिक वैज्ञानिक इंडस्ट्रियल फोर्सेज यानी औद्योगिक ताकतें जो थीं उनका रुझान जो था towards the breaking down of the existing order, यानी जो आर्डर जो व्यवस्था चल रही थी उस समय उसको तोड़ने में उनका रुझान था, यानी उस व्यवस्था को वो तोड़ना चाहते थे। यानी विक्टोरियन एज के लोग जो थे वो जो डेमोक्रेटिक अर्थात प्रजातंत्र या वैज्ञानिक या व्यापारिक या औद्योगिक ताकतें जो थीं वो तत्कालिक या वर्तमान में चल रही व्यवस्था को तोड़ना चाहते थे। देयरफॉर एन एफर्ट वाज, इसलिए एक प्रयास किया गया, made to reconcile the old and the new, यानी इसलिए एक प्रयास किया गया कि ओल्ड और नए के बीच में एक समझौता स्थापित किया जाए। To bring about a compromise between science and religion, और क्या किन किन चीज़ों में कि एक कंप्रोमाइज, एक समझौता बिटवीन साइंस एंड रिलीजन यानी धर्म और विज्ञान, यानी विज्ञान और धर्म के बीच में एक सामंजस्य स्थापित करने का प्रयास किया गया। और क्या किया गया आगे देखते हैं। हाँ, between demand for progress and the need of stability, यानी जो प्रगति की डिमांड थी, मांग थी, और नीड ऑफ स्टेबिलिटी यानी स्थिरता की ज़रूरत जो थी, इसके बीच में भी एक समझौते की स्थापना करने का प्रयास किया। आर्डर एंड पीस यानी व्यवस्था और शांति में भी एक समझौता करने का प्रयास किया गया। In the field of political life there was, यानी पॉलिटिकल लाइफ यानी राजनीतिक जीवन के क्षेत्र में, आगे देखते हैं दोस्तों कि क्या लिखा हुआ है। Compromise between democracy and aristocracy, यानी राजनीतिक क्षेत्र में भी क्या किया, राजनीतिक जीवन के क्षेत्र में भी डेमोक्रेसी और एरिस्टोक्रेसी अर्थात प्रजातंत्र और अभिजात वर्ग के बीच में भी समझौता एक करने का, एक कंप्रोमाइज करने का, समझौता करने का प्रयास किया गया। Harold Nixon writes that the Victorians desire to be assured that all was for the best, the desire to discover some compromises which while not outraging their intellect and their reason would nonetheless soothe their conscience and restore their faith.
देखते हैं दोस्तों यहाँ से कि हैरोल्ड निक्सन ने लिखा है, क्या लिखा कि that the Victorians, यानी जो विक्टोरियंस थे, यानी विक्टोरियन एज के जो लोग थे वो क्या थे, desire to be assured that all was for the best, यानी उनकी इच्छा जो थी वो इस इच्छा यानी इस आश्वासन को प्रतिपादित करना चाहते थे कि जो कुछ भी है सब अच्छे के लिए, यानी जो कुछ हो रहा है या जो उनकी इच्छा थी यानी अच्छे के लिए सब कुछ करना चाहते थे। The desire to discover, जो उनकी इच्छा थी, जो भावना थी उनकी खोज करने की, डिस्कवर करने की, सम कंप्रोमाइजेज यानी कुछ समझौते, यानी जैसा कि ऊपर बताया गया कि धर्म और ज्ञान में या धर्म और जो कुछ भी और जो यहाँ राजनीतिक डेमोक्रेसी एंड एरिस्टोक्रेसी, यानी इन सारी चीज़ों में एक समझौता कराने का प्रयास जो है विज्ञान और धर्म के बीच में और सारी चीज़ें जो बताई गई पीछे, तो इसमें ये सब चीज़ें करने का एक प्रयास था। Which while not outraging their intellect and their reason, जो उनके यानी जो बुद्धिमत्ता या उनका जो तर्क था उसके, उसको असम्मानित न करते हुए, would nonetheless soothe their conscience, जो उनके ज्ञान को, उनके भावना को, उनके मतलब स्थापित करना चाहती थी, स्थापित करती थी, एंड रिस्टोर दियर फेथ, और उनके विश्वास को रिस्टोर करना चाहती थी, सुरक्षित करना चाहती। If not complete completely, यद्यपि पूर्णतया नहीं, फिर भी at least sufficiently to allow them to believe in some ultimate purpose and most important still, यानी यद्यपि ये पूरी तरह नहीं फिर भी कम से कम एटलीस्ट सफिशिएंटली पर्याप्त रूप से टू अलाउ देम, यानी उनको अलाउ करना चाहती थी, to believe in some ultimate purpose, यानी जो उनका निश्चित अंतिम उद्देश्य था उसमें विश्वास करने के लिए, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टिल, और जो सबसे इम्पॉर्टेंट था वो अब तक का वो क्या था, in the life after death, यानी लाइफ में आफ्टर डेथ यानी मृत्यु के बाद के जीवन में इन सारी चीज़ों की जो महत्व थी, तो ये सारी बातें जो हैं वो विक्टोरियन कंप्रोमाइज़ के अंतर्गत रखी गई। उस एज के जो विक्टोरियन एज के राइटर्स थे उनकी ये इच्छा थी। In voicing these doubt in phrasing the inevitable compromise, यानी इस तरह के समझौते को प्रस्तावित करते करके, यानी इसको इनवाइसिंग दी डाउट यानी इन डाउट्स को क्लियर करने के लिए फ्रेजिंग इनवाइटेबल कंप्रोमाइज यानी इस तरह के समझौते का प्रतिपादन किया गया। Tennyson found and endeavoured passionately to fulfil his appointed mission, यानी टेनिसन ने पाया और उनके यानी जो अपने फुलफिल अपॉइंटेड मिशन, जो उन्होंने अपॉइंटेड मिशन यानी निश्चित मिशन जो उनका था उसको फुलफिल करने का उन्होंने प्रयास किया या उसके लिए मतलब बहुत ज़्यादा कोशिश की, जुनून के साथ, पैशनेटली यानी बड़े बड़े जुनून जुनून के साथ उसको पूरा किया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये आपका हो गया कि विक्टोरियन कंप्रोमाइज़ क्या था, विक्टोरियन समझौता क्या था। अब अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों कि कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपकी परीक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण होगा और आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होगा। तो ये क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पर देखिए कि write a note of note on stream of consciousness novel. जी हाँ, चेतना की धारा जो है, कॉन्शियसनेस नॉवेल यानी चेतना उपन्यास की धारा जो है, उस पर क्या करना है आपको, एक नोट लिखना है। ये क्वेश्चन दोस्तों अक्सर परीक्षा में आता रहता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सिलेक्शन जो है इस वीडियो में किया गया दोस्तों। ये अक्सर आपकी परीक्षा में पूछा जाता है कि write a note on stream of consciousness novel यानी चेतना उपन्यास की धारा क्या है, उस पर लेख लिखिए। तो आइए देखते हैं कि स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस यानी चेतना की धारा क्या चीज़ है, इसके बारे में देखिए। तो the stream of consciousness in modern fiction has its birth between 1913 to 1915, यानी स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस जो है अर्थात चेतना की धारा जो है इन मॉडर्न फिक्शन यानी आधुनिक कथा साहित्य में क्या हुआ, इसका जन्म जो है वो कब हुआ है, बिटवीन 1913 टू 1915 यानी 1913 से 1915 के बीच में इसका जन्म माना जाता है। The main emphasis was turned from external to internal reality, यानी इसका जो मेन वो था, मेन उद्देश्य आप कह सकते हैं वो क्या था, इसमें मेन गुण जो पाए गए वो क्या था इसका कि एक्सटर्नल टू इंटरनल रियलिटी यानी वाई वाई वास्तविकता को आंतरिक वास्तविकता में कन्वर्ट करने का प्रयास इसमें किया गया। From the utter world to of fantasy and reverie and to more subjective fiction, यानी जो the utter world of fantasy अर्थात जो कल्पना का अलग संसार था उस संसार को और उन सब चीज़ों से उसको क्या किया गया, मोर सब्जेक्टिव फिक्शन, यानी इस रचना, इस तरह की रचनाओं को क्या क्या किया गया कि अत्यधिक व्यक्तिगत फिक्शन में कन्वर्ट किया गया, यानी व्यक्तिगत फिक्शन बनाया गया या व्यक्तिगत कथा या रचना बनाई गई। इट वाज विलियम जेम्स, यानी ये विलियम जेम्स थे, who introduce the term stream of consciousness, जिन्होंने इस टर्म को, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टर्म को यानी चेतना की धारा को क्या किया, इंट्रोड्यूस किया, प्रतिपादित किया या उसका परिचय कराया इन हिज बुक, अपने किताब में प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी, यानी प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी ये उनके बुक का नाम है।
दर्शन के सिद्धांत आप कह सकते हैं, दर्शन शास्त्र के सिद्धांत। तो ये इस किताब में उन्होंने इसको यानी स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस को परिचित कराया। In 1819 to describe the flux of mind, यानी 1819 में इन्होंने डिस्क्राइब किया, इसका वर्णन किया द फ्लक्स ऑफ माइंड यानी मन के प्रवाह को, इट्स कंटिन्यूटी इसकी निरंतरता को, and its continuous change thought यानी हाँ it continuous change यानी लगातार परिवर्तन जो थे, थ्रू द ह्यूमन कॉन्शियसनेस यानी मानव के कॉन्शियसनेस यानी चेतना के द्वारा के जरिए जो इसमें लगातार परिवर्तन हो रहे थे, तो इन सब चीज़ों का डिस्क्रिप डिस्क्राइब जो है, वर्णन जो है वो उन्होंने किया। आगे देखते हैं दोस्तों, ड्रूथियम रिचर्डसन इन इंग्लैंड यानी इंग्लैंड में Drewthiam Richardson, James Joyce in Ireland and Proust in France are chief architects of the novel of subjectivity, यानी जो व्यक्तिगत नॉवेल की रचना, उपन्यास की रचना थी, उसके ये मुख्य, ये लोग जो थे ये मुख्य वास्तुकार थे। आप कह सकते हैं कि आर्टी आर्किटेक्ट्स अर्थात ये आर्किटेक्ट्स ये वास्तुकार थे उसके, अर्थात ये लोग व्यक्तिगत नॉवेल के रचनाकार आप इनको कह सकते हैं। Virginia Woolf imported from and discipline to it, यानी वर्जीनिया वुल्फ ने भी इसका आयात कह सकते हैं आपने किया और इसका इसको अनुशासन प्रदान किया, अर्थात वर्जीनिया वुल्फ ने भी इस तरह की रचनाएं की हैं। तो आगे देखिए, on account of the first world war the permanent value of life were shattered, यानी जो फर्स्ट वर्ल्ड वार के कारण जो है, यानी प्रथम विश्व युद्ध के कारण जो परमानेंट वैल्यूज ऑफ लाइफ यानी जीवन की जो एक अस्थायी वैल्यू थी, महत्व था, वर शटर्ड यानी वो ख़त्म हो गई या चकनाचूर हो गई। A deeper and more searching inwards and quickened was quickened, यानी बहुत ही गहरी और अत्यधिक खोज वाली जो चीज़ें थीं वो बहुत ही जल्दी प्रारंभ हुई। आगे देखिए, Burgess, Freud, Williams, James James explore the psychology of thought of consciousness, यानी इन्होंने क्या किया, यानी विलियम जेम्स और बर्गन्स ने the psychology of thought consciousness यानी विचार चेतना के दर्शन शास्त्र को इन्होंने इसका वर्णन किया, इन्होंने प्रतिपादन किया। The explored they explored the analytic method which was a supporter, यानी उन्होंने एक एनालिस्टिक विश्लेषण आप कह सकते हैं विश्लेषणात्मक तरीका जो है उन्होंने अपनाया कि जिसका सपोर्ट किया, जिसको किन किन ने, by Hume, Locke and others लोगों ने भी उसका सपोर्ट किया। The new concept of time as a continuous flow rather than a series of separate points was one of the factor, यानी एक फैक्टर जो इसका मुख्य रूप से था, क्या चीज़ था, नया जो कॉन्सेप्ट था टाइम, यानी टाइम का जो नया विचार कॉन्सेप्ट जो प्रस्तुत किया कि कंटिन्यूअस फ्लो यानी लगातार जो फ्लो उसका वर्णन था, बहाव था, rather than a series of separate points यानी भिन्न भिन्न बिंदु जो थे उसकी तुलना में जो कंटिन्यूअस टाइम का फ्लो था वो उसका मेन कॉन्सेप्ट था, was one of the factor यानी उसका मेन फैक्टर था, which brought about the birth of the psychological novel, कि जिससे साइकोलॉजिकल नॉवेल का जन्म हुआ, यानी जिससे उदय हुआ साइकोलॉजिकल नॉवेल आप कह सकते हैं, जिसको आप मनोवैज्ञानिक उपन्यास कह सकते हैं, अर्थात जिसके कारण मनोवैज्ञानिक उपन्यास का जन्म हुआ। The old system of plot, जो प्लाट का पुराना सिस्टम था, पुरानी विचारधारा थी, तरीका था उसका, प्लाट यानी कथानक जो होता है रचना का, which moves from moment to moment, जो क्षण क्षण मूव करता रहता था, इन क्रॉनिकल सीक्वेंस यानी क्रोनोलॉजिकल लिखा हुआ है, क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस यानी जो एक काल क्रमानुसार तरी-, तर्क से या तरीके से चलता रहता था पल पल, तो इस सिस्टम को was replaced by a new kind of narrative, एक नई रचना के द्वारा उसको रिप्लेस किया गया, यानी नए वर्णन के द्वारा उसको रिप्लेस किया गया, which always forward and backward freely, जो कंटिन्यूअसली ऑलवेज यानी सदैव जो है स्वतंत्र रूप से, फ्रीली अर्थात स्वतंत्र रूप से आगे पीछे होती रहती थी। It makes a series effort to reveals, आगे देखिए, it makes a series effort to reveals the sense of time as it works in human awareness, यानी ये जो इसने क्या बनाया है, एक सीरीज एफर्ट यानी एक श्रृंखला, जो प्रयासों की श्रृंखला, टू रिवेल्स द सेंस यानी सेंस को उजागर करने के लिए, ऑफ टाइम यानी समय के, as it works in human awareness जो ये ह्यूमन चेतना के लिए काम करती है। Vergennes divide time into two parts, यानी वर्गन्स टाइम को, समय को दो भागों में डिवाइड किया गया है। कौन कौन सा, the inner time or ladurie or psychological time यानी ये उसका नाम है। दूसरा है क्लॉक टाइम और मैकेनिकल टाइम या घड़ी का समय या यांत्रिक समय आप कह सकते हैं। तो इन दो भागों में इसको बांटा समय को। आगे लिखा गया कि inner time is a continuously moving time, यानी जो इनर टाइम है वो लगातार चलने वाला टाइम है। Its division into past present and future is artificial, यानी इसका आर्टिफिशियल रूप से इसका जो वर्णन है प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में इसका, इसको डिवाइड किया गया है, यानी प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में, भूत वर्तमान भविष्य में इसको डिवाइड किया गया है। The past lives in the present, यानी अतीत जो है वो प्रेजेंट में रहता है अर्थात वर्तमान में रहता है। अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए है कि लिखा हुआ है discuss John Milton as a child of Renaissance. Renaissance कहिए चाहे या रेनेसा कहिए, यानी जॉन मिल्टन साहब जो हैं वो रेनेसा के शिशु के रूप में, चाइल्ड अर्थात बच्चे या शिशु के रूप में जाने जाते हैं। तो इस बात को आपको डिस्कस करना है। ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी इस वीडियो में आपको बहुत ही सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं आपकी परीक्षा के दृष्टि से उन्हीं को इंक्लूड किया गया है, जो अक्सर परीक्षाओं में आते रहते हैं और आने वाली परीक्षा में बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो आंसर में देखते हैं दोस्तों कि क्या लिखा गया है कि the Renaissance was the revival of classical learning. जी हाँ, रेनेसा क्या चीज़ है, क्लासिकल लर्निंग का अभ्युदय है, यानी रेनेसा में क्लासिकल लर्निंग का, शास्त्रीय शिक्षा का अभ्युदय हुआ है। People started taking interest in the old writing of the Greek and Romans, यानी लोग जो थे उन्होंने क्या किया था, स्टार्टेड टेकिंग इंटरेस्ट, यानी उन्होंने रुचि लेना शुरू कर दिया था इन ओल्ड राइटिंग, यानी पुराने रचनाओं में, of the Greeks and Romans, यानी ग्रीक के जो रचनाकार थे, यूनान के और रोम के जो रचनाकार थे, उनकी पुरानी राइटिंग्स में, पुरानी रचनाओं में उन लोगों ने आनंद लेना शुरू कर दिया था, इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया था। The poets and scholars working under the influence of Renaissance, यानी वो पोएट्स यानी कवि और स्कॉलर विद्वान जो थे, जो रेनेसा के प्रभाव के अंतर्गत, इन्फ्लुएंस ऑफ रेनेसा यानी रेनेसा के प्रभाव के अंतर्गत काम करते थे। लव्ड ब्यूटी, वो प्रेम करते थे किससे, सौंदर्य, रोमांस और प्लास्टिक आर्ट यानी प्लास्टिक कला से प्रेम करते थे। द स्पिरिट ऑफ रेनेसा यानी रेनेसा की भावना जो थी was identified with the cult of humanism, यानी ह्यूमनिज्म यानी मानवता के पंथ से, मानवतावाद के पंथ से आइडेंटिफाइड अर्थात परिचित होती थी। आगे देखिए, the Renaissance was characterised by the spirit of adventure, यानी रेनेसा का जो गुण है उसका वर्णन कैसे किया गया, किसके द्वारा, स्पिरिट ऑफ एडवेंचर यानी साहस की भावना के द्वारा, स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी यानी पूछताछ की भावना के द्वारा, करेज यानी साहस एंड फर्म डिटर्मिनेशन और दृढ़ संकल्प के द्वारा उसका वर्णन किया गया। Milton in his Paradise Lost, यानी मिल्टन साहब ने अपनी पैराडाइज लॉस्ट में keeps the element of Renaissance, यानी रेनेसा के एलिमेंट को रखा, उसके तत्व को रखा, पुनर्जागरण के तत्व को रखा, इन द कैरेक्टर ऑफ शैतान, यानी शैतान के कैरेक्टर में रेनेसा के एलिमेंट को यानी पुनर्जागरण के तत्वों को उन्होंने रखा। Milton harps upon the virtues of courage, power, fiance and firm resolve. जी हाँ, मिल्टन साहब ने अपनी रचनाओं में किन किन चीज़ों का वर्णन किया है, ये देखिए। Harps upon the virtues of courage, यानी साहस के गुणों का, पावर शक्ति, फियांस प्रेसी आप कह सकते हैं, एंड फर्म रिसॉल्व और दृढ़ संकल्प का वर्णन किया। एज चाइल्ड ऑफ रिफॉर्मेशन, यानी सुधार के शिशु के रूप में, ही बिल्ड्स his faith, यानी अपने उन्हें विश्वास का निर्माण उन्होंने किया है किनमें, इन द क्रिश्चियन रिलीजन, यानी ईसाई धर्म में, और एंड द सुपरमेसी गॉड, और ईश्वर की जो सुपरमेसी है यानी सर्वशक्तिमान या सबसे बड़ा या सबसे शक्तिमान ईश्वर, यानी ईश्वर ही सबसे बड़ा है, सर्वव्यापी है, तो इस बात का वर्णन उन्होंने किया है। मिल्टन सपोर्ट्स इंडिविजुअलिज्म, यानी मिल्टन ने व्यक्तिवाद को भी सपोर्ट किया है। एट द सेम टाइम, ठीक उसी समय, ही प्लीड्स रिस्पेक्टफुल, उन्होंने प्लीड्स अर्थात उन्होंने वकालत की या याचना की, रिस्पेक्टफुल सबमिशन यानी बहुत ही सम्मानित स्वीकृत उन्होंने की है किस चीज़ का, to the creator of mankind, यानी मानवता के निर्माणकर्ता जो हैं अर्थात ईश्वर के प्रति उन्होंने अत्यंत श्रद्धा की याचना की है बहुत ही सम्मान पूर्वक रूप से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपका हो गया कि मिल्टन साहब को रेनेसां का शिशु क्यों कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आगे देखते हैं, यहाँ पर क्या दिया गया है कि what do you understand by the term neo classical, यानी आप टर्म नियो क्लासिकल से क्या समझते हैं, नवशास्त्रीय टर्म से आप क्या समझते हैं, इस बात को आपको बताना है। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा आने वाली परीक्षा के लिए। तो इसके बारे में देखिए कि ये नव क्लासिकल टर्म जो है वो क्या है। तो the period from 1660 to 1789 is variously called the Augustan age, यानी अट्ठारह सोलह सौ साठ से सत्रह सौ नवासी ईस्वी के समय को विभिन्न रूपों से क्या जाना जाता है, ऑगस्टन एज के, ऑगस्टन युग के अथवा नाम से, अथवा द क्लासिकल एज अथवा शास्त्रीय युग के नाम से, are the pseudo classical age अथवा छद्म शास्त्रीय युग के नाम से, अथवा एज ऑफ न्यू क्लासिसिज्म अथवा नव शास्त्रीय युग के नाम से जाना जाता है। The word new classicism refers to the fact that some writers particularly in the eighteen century, यानी जो वर्ड न्यू क्लासिसिज्म है यानी नवशास्त्रीय शब्द जो है ये किस चीज़ को संदर्भित करता है, the fact इस तथ्य को संदर्भित करता है that some writers की कुछ विद्वान जो लेखक थे वो क्या थे, पार्टिकुलरली विशेष रूप से इन the eighteen century यानी अठारहवीं शताब्दी में, मॉडल्ड their own writing यानी अपनी रचनाओं को उन्होंने मॉडल किया किस तरह से, ऑन क्लासिकल यानी शास्त्रीय रूपों में, स्पेशली रोमन लिटरेचर यानी मुख्यतया रोमन साहित्यकारों ने। The new classical writers used Horace as authority to be obeyed in letter and spirit, यानी नव क्लासिकल जो नवशास्त्रीय राइटर थे उन्होंने किसका प्रयोग किया, Horace as authority to be obeyed यानी अनुपालन की अधिकार के रूप में होरस का प्रयोग किया किन चीज़ों में, लेटर एंड स्पिरिट यानी अक्षर और भावनाओं में। The writers of the period were painstaking craftsman यानी इस युग के जो राइटर थे वो एकदम आप कह सकते हैं कि उद्यमी शिल्पकार या वास्तुकार के रूप में थे। In prose and in verse यानी जिस तरह प्रोज में उसी तरह काव्य में भी। The new classicals admired harmony यानी न्यू क्लासिकल क्लासिस्ट जो लिखा हुआ है अर्थात नव क्लासिकल या नवशास्त्रीय जो लेखक थे उन्होंने क्या किया, प्रशंसा किया है हारमोनी अर्थात harmony, proportion, balance, clarity, order and restraints यानी हारमोनी का, प्रोपोर्शन अनुपात का, बैलेंस का और बैलेंस यानी संतुलन, क्लैरिटी स्पष्टता, आर्डर व्यवस्था और रिस्ट्रेन अर्थात संयम। यानी हारमोनी सद्भावना, प्रपोर्शन अनुपात, बैलेंस अर्थात संतुलन, क्लैरिटी स्पष्टता, आर्डर अर्थात व्यवस्था, रेस्ट्रेन अर्थात संयम, यानी इन सारी चीज़ों का मतलब जो नव क्लासिकल राइटर थे उन्होंने क्या किया है, प्रशंसा की है, एडमायर्ड किया है इन लोगों, इन चीज़ों को। आगे देखते हैं दोस्तों कि क्या लिखा हुआ है कि this movement was a revival and restoration of classical learning modes, यानी ये मूवमेंट जो था, ये आंदोलन था, वो क्या था, वाज रिवाइवल एंड रेस्टोरेशन यानी पुनरुद्धार और पुनर्व्यवस्था थी क्लासिकल लर्निंग यानी शास्त्रीय शिक्षा के मोड की, मॉडल्स उस मॉडल्स की, प्रिंसिपल एंड आइडियल्स यानी सिद्धांतों की, एंड आइडियल्स ऑफ आर्ट और कला के आदर्शों की, that were prevalent in the classical age जो क्लासिकल एज में अत्यधिक मात्रा में पाई जाती थी। जॉर्ज शेरबर्न डिफाइंस यानी जॉर्ज शेरबर्न ने डिफाइंस किया है, परिभाषित किया है न्यू क्लासिसिज्म को as a veneration for the Roman classics यानी रोमन क्लासिक्स के सम्मान के रूप में इसका वर्णन किया है, thoughts and way of life यानी विचारों और जीवन के तरीकों के रूप में। तो ये इस तरह दोस्तों ये क्वेश्चन आपका खत्म हो रहा। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें अगर जानकारी अच्छी लगी हो।
और देखते रहिए ऐसे ही वीडियो। कोशिश रहेगी क्या कि आपके Exam से पहले बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड कर दिए जाएं। तो आज के वीडियो में इस दोस्तों इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।